तो गाइस कुछ दिनों पहले Redmi ने इंडिया में Redmi Note 8 और Redmi Note 8 Pro को हाल में ही लांच किया था तो दोस्तो ये दोने स्मार्टफोन के लांच करने के बाद Redmi अपना एक new device इंडिया में फिर से लाने जा रहा है जिसका नाम होगा Redmi Note 9 तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे इस स्मार्टफोन के लिक्स और स्पेसिफिकेशन के बारे में क्योंकि इस स्मार्टफोन में हमें मिलने वाला है बीग एमेज की बैटरी कैपिसिटी क्वाड कैमरा को आप्शन, फिंगर पिंट सेंसर और बहुत कूज तो दोस्तो अगर आप इंट्रेस्टेड है इस स्मार्टफोन के बिसे में जादा जानने के लिए तो वीडियो में सुरूश लेके अंतक बने रही है अगर अगर हमारे चैनल पर पहली बाव विजिट कर रहे है तो चैनल को सस्काइपर के बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए तो चले जुस्तों इस कमाल की वीडियो को सुरू करते हैं तो guys बात करें Redmi Note 9 के feature के बारे में तो इस smartphone में जो हमें design देखने को मिलेगा back side वो बना होगा polycarbonate से इस smartphone में fingerprint sensor का option देखने को मिलने वाला है इस smartphone का image resolution होगा वो होगा 8000 गुडे 6000 pixel के बीच में ये स्मार्टफोन fast charging को support करेगा और इस स्मार्टफोन का जो operating system होगा वो होगा Android V9 0 Pie का इस स्मार्टफोन में जो हमें screen resolution देखने को मिलेगा वो होगा 1080 गूरे 2340 पिक्सल के बीच में यहीं पे दोस्तो Redmi Note 9 के other feature के बारे में बात क्या जाए तो इस स्मार्टफोन में हमें देखने को मिलने वाला है Snapdragon 675 का chipset जो की काफी अच्छा होता है यहीं पे इस स्मार्टफोन में हमें big display का option देखने को मिलने वाला है जो की होगा 6.4 इंच की IPS LCD टाइप की display देखने को मिलने वाली है बात क्या जाए स्मार्टफोन के RAM के बारे में तो 4GB RAM के साथ हमें 64GB का storage देखने को मिलने वाला है यह स्मार्टफोन इंडिया में 2 variant में launch होगा 4GB एंड 6GB RAM के साथ तो guys 4GB RAM के साथ हमें 64GB का storage एंड 6GB RAM के साथ 128GB का storage देखने को मिलेगा इंडिया में इसी के साथ दोस्तों इस स्मार्टफोन में हमें quad camera का option देखने को मिलेगा जहांपे हमें 4 camera देखने को मिलेंगे Redmi Note 9 में जिसमें से एक camera होगा 48MP का जो की होगा high resolution के साथ और जो second camera होगा वो होगा 8MP का जो last के दो camera बचेंगे वो होगे 22MP के बात करें इसके front camera के बारे में तो 13MP का हमें front camera देखने को मिलेगा ultra high resolution के साथ में बात करें यहीं पर इस स्मार्टफोन के battery capacity के बारे में तो 1400 mh की battery capacity देखने को मिलने वाली है Redmi Note 9 में और गाइस बात करें स्मार्टफोन के price और launch date के बारे में तो इंडियान मार्केट में जो स्मार्टफोन का price होने वाला है वो होगा 11,999 रुपे बात करें इसके launch date के बारे में तो 12 March 2020 को यह स्मार्टफोन अवलेवल दिखाई देगा इंडिया में तो आई होप दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई होगी तो लाइक और शेयर और चैनल को सस्क्राइब करना मत बुलिएगा क्योंकि आपका भाई मोबाइल से लिटेंड न्यूज और अपडेट अपने चैनल पे लाते रहता है तो इस वीडियो में इतना ही